हाई फ्रेंड्स हर्यों कुलकर्णी हेर तोड़े वी तक आपने मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चलिए शुरू करते हैं क्या हो रहा था कि अपना टैस्ट डिपार्टमेंट में पर्चेस करेंगे मतलब कोई भी यूनिट्स आप कोई भी मिनिममम आमाउंट मतलब एक सर्टन परसेंटेज पर स्टैंड देना पड़ेगी अगर आपने मान लीजे एक लाग इन्वेस्ट किया मुचल फंड्स में तो आपको मुचल फंड आउस यूनिट्स इशू करेगा सिर्फ 99,995 मतलब आपका जो पांच रुपए है बचे वाला मतलब आपको यूनिट्स जो अलोकेट हो गए वह हो गए 99,995 रुपीज के और आपकी जो पांच रुपए है वह आपकी स्टैंड डूटी एड्रेक्ट हो तो certain key points regarding the stamp duty which is levied on mutual fund purchase from July 1st 2020 तो यह कोण से कोण से transaction पे लगेगा तो लंसम इन्वेस्टमेंट्स मतलब आपको यूनिट्स में इन्वेस्ट करते हो तो भी आपको स्टैंड डूटी लगेगी तो उसपे भी आपको stamp duty लग जाएगी और dividend reinvestment means अगर आपने कोई dividend payout के scheme में इंवेस्ट किया है mutual funds में और वो company ने वो particular company ने आपको dividend pay किया है और वही आपने reinvest कर दिया reinvestment option choose कर लिया same mutual funds में तो उसपे भी आपको stamp duty लग जाएगी stamp duty का rate है rate किया गया है 0.005% मतलब एक लाग के transaction पर आपको 5 रुपए stamp duty देना पड़ेगी तो यह सिर्फ purchase के लिए है आपको redemption पर मतलब जब आप उसमें से पैसे withdraw करेंगे या फिर कोई units redeem करेंगे तो आपको को 0.005% से mutual fund के purchase पे stamp duty देना mandatory है one important point in this amendment is that the duty in case of transfer of mutual fund units between say two demat accounts will be at the rate of 0.015% means normal case में वो थी 0.005% लेकिन अगर कोई भी units आप mutual fund मतलब demat account से transfer कर दो एक demat account से तुसरे demat account में तो आपको stamp duty लग जाएंगी 0.015% के हिसाब से और एक खास बार जब भी आप dividend reinvestment करेंगे जैसे कि हमने अभी बात की मतलब कोई भी scheme में अगर आपको dividend payout मिलता है और वही आप अगर reinvest करते हो तो जब भी आप इस पे stamp duty लगाएंगा लगाएंगे government तो tax deducted at source deduct करने के बार आपको इ मेरी वीडियो नहीं देखी तो आप आए बटन पर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हो तो जब भी आप dividend reinvest करते हो तो TDS deduct करने के बाद आपको यह मिल जाता है stamp duty देना पड़ती है So this is all about the stamp duty which will be levied from 1st July 2020 on mutual funds purchase अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो like, share and subscribe करना ना भूले मैंने और भी मेरे social accounts की लिए वीडियो के description box में दिये है जिसे भी आप follow कर सकते हैं तो मिलते हैं आपनी अगली वीडियो में Keep enjoying TaxVidHKK के बाई बाई